दोस्तों स्वागत है आपका DMarketing Wall में। मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है what is reseller web hosting and how to earn money from reseller web hosting. तो दोस्तों इस वीडियो में आपको ये बताने जा रहा हूँ कि reseller web hosting क्या होती है और उसका यूज करके हम किस तरीके से पैसे कमा सकते हैं। तो दोस्तों इसके आने वाले वीडियोस में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कैसे reseller web hosting को खरीदते हैं और उसके अंदर हम किस तरीके से डब्ल्यू एच एम में हम अपने प्लान्स को क्रिएट कर सकते हैं और सेल कर सकते हैं। ठीक है गाइस, और इस तरीके से हम किस तरीके पैसे कमा सकते हैं, ये सब चीज सभी चीजों पर एक कंप्लीट वीडियो आने वाला है। तो उसके लिए आप इस चैनल को जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही मैं वो वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ बेसिक्स reseller web hosting के। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि hosting कितने टाइप्स के होते हैं। तो hosting आपने अक्सर सुना होगा शेयर्ड hosting के बारे में। सबसे ज्यादा अगर आप लोगों ने खरीदा होगा, मैंने भी अगर खरीदा है तो सबसे ज्यादा यही खरीदा है कि शेयर्ड hosting, क्योंकि शेयर्ड hosting जो होती है सबसे सस्ता पड़ता है और शेयर्ड hosting एक छोटे बिजनेस के लिए बहुत ज्यादा होता है। ठीक है, हमको यहाँ पर रीसेलर का या फिर वी पी एस या फिर डेडिकेटेड hosting की जरूरत नहीं पड़ती है। ठीक है, अब मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा कि शेयर्ड hosting और reseller hosting में डिफरेंस क्या है। तो गाइस होता क्या है कि अगर मुझे अपनी एक वेबसाइट बनानी है तो मैं यहाँ पर एक शेयर्ड hosting परचेस कर लूंगा जो मेरे लिए सबसे सस्ता पड़ेगा और उसके अंदर मैं अपने एक वेबसाइट को होस्ट कर सकता हूँ। अगर मेरे पास मल्टीपल वेबसाइट्स भी है तो ऐसे में भी मैं चाहूँ तो शेयर्ड hosting ले सकता हूँ। ठीक है, अब यहाँ पर क्योंकि शेयर्ड hosting इसलिए लिया जाता है क्योंकि सबसे सस्ता यही पड़ता है। हालांकि इसकी कुछ लिमिटेशंस रहती है क्योंकि जो भी रिसोर्सेस हमें मिलते हैं वो शेयर होते हैं, दूसरों के साथ भी शेयर होते हैं। ठीक है, लेकिन अब हम बात करते हैं थोड़ा सा आगे जाके कि यार reseller hosting में क्या फायदा है। ठीक है, reseller hosting क्या होता है और क्या फायदा होता है। तो गाइस reseller hosting भी शेयर्ड hosting का थोड़ा सा अपग्रेडेड वर्जन है क्योंकि शेयर्ड hosting से थोड़ा सा बेटर रहता है reseller hosting. अब reseller hosting किन लोगों के लिए ज्यादा यूजफुल है? अगर मुझे एक वेबसाइट होस्ट करना है और उसके लिए अगर मुझे hosting चाहिए तो मुझे reseller hosting लेने की जरूरत नहीं है। ठीक है, क्योंकि मैं शेयर्ड hosting के साथ जा सकता हूँ। लेकिन reseller hosting उन लोगों के लिए होता है जो अपने hosting का बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, जो उसके थ्रू कुछ पैसे अर्न करना है, उनके पास एक बिजनेस प्लान है कि यार reseller hosting में होता क्या है कि अगर हम किसी भी कंपनी से reseller hosting परचेस करते हैं तो हमारी उसके अंदर कोई रेस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, हम उसके थ्रू पैसे कमा सकते हैं लेकिन हमारे ऊपर कोई रेस्पॉन्सिबिलिटी नहीं आती है क्योंकि ना तो हमें किसी सर्वर मैनेज करने की जरूरत पड़ती है, ना हमें कुछ करना पड़ता है, सब कुछ ऑटोमेटिकली होता है। कुछ भी अगर दिक्कत आती है तो हमें कुछ नहीं करना है, सामने वाली कंपनी जिससे हमने reseller hosting ली है सिर्फ उनको हर चीज मैनेज करनी पड़ती है। कुल मिला के हमारी कोई मेहनत ही नहीं है और पैसा हम कमा सकते हैं। तो ये फायदा रहता है reseller hosting परचेज करने का। ठीक है, तो इसी वजह से मैं ये वीडियो बना रहा हूं ताकि आप लोगों को भी अगर कोई प्लान हो hosting कंपनी खोलने का तो आप reseller hosting परचेज कर कर hosting कंपनी स्टार्ट कर सकते हो। कहां से reseller hosting परचेज करना है उसका दो वेबसाइट का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पर जाके आप reseller hosting परचेज कर सकते हैं। ठीक है, अब मैं आपको बताता हूं कि एक्चुअल में चीज की कैसे जाती है।
तो गाइस सबसे पहले अगर हम शेयर्ड hosting परचेस करते हैं तो हमें दस जी बी मिल जाते हैं या बीस जी बी मिल जाते हैं, लेकिन अब अगर हम reseller hosting परचेस करते हैं तो यहाँ पर हमें जब हम बड़ा प्लान परचेस करते हैं तो हमें यहाँ पे चालीस जी बी, पचास जी बी, सौ जी बी तक का reseller hosting हमें यहाँ पर मिलता है। और इसके अंदर ये एक्चुअल में होता क्या है, हमें यहाँ पर एक W H M C S का सी पैनल मिलता है। एक तरह से हमारे लिए एक सी पैनल होता है। ये हमको हमारे जो जो लोग हमसे परचेस करते हैं उनको हमें देने की जरूरत नहीं होती। हम इस सी पैनल का यूज कर कर एक सिंपल सा सी पैनल क्रिएट कर, कर सकते हैं, जैसे कि शेयर्ड hosting में हमें मिलता है। ठीक है, तो W H M C S का जो सी पैनल होता है वो बिल्कुल अलग रहता है, वो हमारे लिए होता है और हम उसके थ्रू दूसरों को hosting बेच सकते हैं। जब हम बेचते हैं तो हम अलग अलग प्लान्स क्रिएट करते हैं। जैसे अगर आपने hosting कंपनी की वेबसाइट्स देखी होगी तो आपने उधर देखा होगा सिल्वर, गोल्ड, प्लेटिनम, डायमंड, ऐसे अलग अलग आपने प्लान्स देखे होंगे वहां पर। ठीक है, कोई स्टार्टर प्लान बेचता है, ठीक है, ऐसे बहुत सारे प्लान्स आपने देखे होंगे। तो इस तरीके के प्लान्स हम भी क्रिएट कर सकते हैं डब्ल्यू एच एम का यूज करके। ठीक है, तो यहाँ पर होता क्या है कि डब्ल्यू एच एम हमें मिलता है और W H M C S हमें मिलता है। डब्ल्यू एच एम से क्या होता है, हम अपने सर्वर को मैनेज कर सकते हैं और W H M C S से हम बिलिंग्स को सेटअप कर सकते हैं। ये सब चीजें कैसे करते हैं ये मैं आने वाली वीडियो से बताऊंगा आपको। ज्यादा डेटा भी यहाँ पे आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, हम सिर्फ ऊपर ऊपर से समझ रहे हैं यहाँ पर। तो reseller hosting मैं लूंगा कोई दस या पंद्रह हजार रुपए का, और उसके बाद मैं क्या करूंगा कि मैं उसमें जितने चाहे उतने लोगों को उस सेल कर सकता हूं। अब मान लीजिए कि मेरे पास सौ जी बी है, ठीक है, और अगर मैं वो एक एक जी बी करके सौ जनों को मैं चाहूँ तो वो reseller hosting सेल कर सकता हूँ। मतलब एक तरह से reseller hosting तो मेरे पास रह रही है, लेकिन मैं उनको शेयर्ड hosting सेल कर सकता हूँ सौ जनों को। ठीक है, मेरे पास सौ जी बी है तो मैं सौ जी बी के सौ हिस्से कर दूंगा और सौ जनों को दे दूंगा, और वो सौ जने भी अगर मुझे हजार हजार रुपए भी देते हैं तो हंड्रेड इंटू थाउजेंड आप खुद ही कैलकुलेट कर लो कितना होता है। तो गाइस इस तरीके से आप मतलब इन्वेस्टमेंट मेरा कितना रहा, पंद्रह हजार रुपए, और मैंने उससे कमाया कितना, एक लाख रुपए, समझ रहे हो। मतलब एटी फाइव रुपीज का मुझे यहाँ पर प्रॉफिट मिल रहा है। और मुझे करना क्या पड़ रहा है, कुछ भी नहीं, सिर्फ पंद्रह हजार का इन्वेस्टमेंट किया और अपने प्लान्स क्रिएट किए, इसके अलावा मुझे कुछ भी करना नहीं पड़ रहा है। बाकी सारा काम वो कंपनी कर रही है जिससे मैंने reseller hosting परचेज किया है, और जो लोग मुझसे परचेज कर रहे हैं उनको क्या मिल रहा है, शेयर्ड hosting. ठीक है, क्योंकि reseller hosting भी काम तो शेयर्ड hosting के तरीके से ही करता है, क्योंकि इसके अंदर हमें जो कुछ भी रिसोर्सेस मिलते हैं वो मतलब दूसरे लोगों के साथ भी शेयर होते हैं, और इसी वजह से इसको शेयर्ड hosting बोलते हैं। ठीक है, अब गाइस वी पी एस और डेडिकेटेड hosting बहुत ज्यादा महंगा पड़ता है। वी पी एस लेकर भी आप बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो, उसका मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, लेकिन वी पी एस थोड़ा महंगा पड़ता है। यहाँ जब जहां पर हमें पूरे साल के दस हजार रुपए देने पड़ते हैं, वी पी एस में हमें हर महीने दो हजार रुपए देने पड़ते हैं। तो हमें कुछ मिला के पूरे साल के हमें चौबीस हजार रुपए के आसपास वी पी एस का पड़ता है, जो कि काफी महंगा पड़ता है। और इसके ऊपर से कुछ और भी चीजें रहती है, ठीक है, हर महीने कुछ सौ दो सौ रुपए इसके अलावा भी हमें परचेस करना पड़ता है, तो वो वी पी एस में हमें थोड़ा ज्यादा महंगा पड़ता है। लेकिन reseller hosting हमारे लिए बहुत बढ़िया रहता है। अगर हम एक छोटा सा बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं hosting, जिससे हम थोड़ा सा एक्स्ट्रा अर्निंग कर पाए, और ये एक्स्ट्रा अर्निंग बहुत ज़्यादा होती है, आ, हम इसको पैसिव इनकम बोलते हैं, लेकिन पैसिव इनकम हमारे एक्टिव इनकम से ज़्यादा होती है अगर हम hosting कंपनी स्टार्ट करते हैं तो। तो reseller hosting कुल मिला के ये है कि हम थोड़ा सा थोक में ले रहे हैं और फिर उसको लोगों में बांट रहे हैं, ठीक है। एक तरह से रीसेलर जो होता है हमारे, क्या होता है, हम जो बाहर हम देखते हैं, हम अलग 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 लोगों को हम देखते हैं, क्या एक्चुअल में होता क्या है, रीसेलिंग ही तो होती है। लोग होलसेल में खरीद के लाते हैं फिर उसको रीसेल करते हैं, तो वही चीज होती है। हम यहाँ पर reseller hosting परचेस कर रहे हैं, मतलब हम होलसेल में ले रहे हैं स्पेस और लोगों में हम बांट रहे हैं और उस चीज का हम प्रॉफिट कमा रहे हैं। तो कुल मिला के, लेकिन वहां पर क्या होता है, बाहर हम जब दुकानों में वगैरह ये चीज देखते हैं, लोगों की कुछ रेस्पॉन्सिबिलिटीज भी होती है उस चीज को लेके, लेकिन यहाँ पर reseller hosting लेने के बाद हमारी कोई रेस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती है। सारा का सारा काम वो मेन कंपनी कर रही है जिससे हम reseller hosting परचेज करते हैं। तो कुल मिला के हम पैसे तो कमा रहे हैं, लेकिन हमारा सिर्फ इन्वेस्टमेंट रहता है पूरे साल का बारह से पंद्रह हजार रुपए, जो कि ना के बराबर होता है। अगर हम उसको प्रॉपर तरीके से सेल कर सकते हैं तो हम बहुत अच्छा खासा एक अमाउंट यहाँ पे आ, मतलब यहाँ पर हम कमा सकते हैं और हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी बहुत कम रहती है। बहुत कम मतलब ये होता है कि हमको यहाँ पे मैक्स टू मैक्स जो करना पड़ता है, सबसे ज्यादा अगर हमें कुछ करना पड़ेगा वो सिर्फ इतना है कि अपने बिजनेस की मार्केटिंग सबको करना पड़ता है, वो तो वो कंपनी भी कर रही है, हम भी कर रहे हैं, ठीक है। सब जनों को अपनी बिजनेस की मार्केटिंग तो करनी पड़ती है, ठीक है। उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा महीने के आपको दो तीन हज़ार रुपये लग जाएंगे, तो इस बारह पंद्रह के साथ आप दो तीन हज़ार रुपये और मिला लीजिए। लेकिन पूरे साल में, पूरे महीने में अगर आपने हज़ार जनों को भी अगर कितने सौ जनों को बेच देते हो हज़ार हज़ार रुपये में, तब भी आप एक लाख रुपए तो यहाँ पे आराम से कमा लेते हो, ठीक है। तो इस चीज़ को हमें ध्यान रखना है और इस तरीके से अगर हम आगे बढ़ते हैं बढ़े बढ़ते रहेंगे तो हम एक अच्छा खासा hosting कंपनी यहाँ पे सेटअप कर सकते हैं। बाद में चाहे जब हमारे पास पैसे आएंगे तो हम वी पी एस भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो वी पी एस में क्या होता है, यहाँ पर हम reseller hosting लेके कितने लोगों को दे पा रहे हैं, ठीक है। तो वहां पर जब हम वो वाली वी पी एस hosting लेंगे तो वहां पर हम बहुत ज्यादा लोगों को दे पाएंगे। रीसेलर में हम कम लोगों को दे पाते हैं, वी पी एस में हम ज्यादा लोगों को दे सकते हैं, ठीक है। ये एक फायदा रहता है, क्योंकि क्या होता है रीसेलर में हमें मुश्किल से चालीस जी बी मिलते हैं, पचास जी बी मिलते हैं, या मान लो सौ जी बी मिल जाते हैं, ठीक है। लेकिन वी पी एस जब हम लेते हैं, सॉरी रीसेलर में हमें मुश्किल से सौ जी बी तक मिल जाता है, लेकिन वी पी एस में क्या होता है, हम हजार जी बी, बड़ी बड़ी बात करते हैं, यहाँ पे दो सौ जी बी, पाँच सौ जी बी, हज़ार जी बी तक के हम वी पी एस ले सकते हैं। तो वो एक अलग ही मजा होता है उसका। वहाँ पे हम बहुत ज़्यादा स्टोरेज दे सकते हैं लोगों को और बहुत अच्छी तरीके से करते हैं, लेकिन वहाँ पर हमारा खर्चा भी ज़्यादा होता है। हम अभी स्टार्ट कर रहे हैं तो हम reseller hosting के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। तो कुल मिला के बात यह है गाइस, रिस्पॉन्सिबिलिटीज नहीं होती है यहाँ पर, ना तो रीसेलर के केस में होती है ना ही वी पी एस के केस में होती है। वी पी एस के केस में इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होती है और अगर आप किसी वजह से बेच नहीं पाए तो वो आपका खर्चा बहुत ज़्यादा लग जाएगा। यहाँ पर रीसेलर में क्या होगा कि आप दस बारह हजार रुपया आप यहाँ पर इन्वेस्ट कर रहे हो, कम से कम अगर एक लाख नहीं तो कम से कम पचास हजार तो कमा ही लोगे ना एक महीने के। और उसके अंदर आपको लगा कितना, कुछ भी नहीं, ठीक है। एक महीने के अगर आप पचास हजार का भी सेल आप कर लेते हो तो यहाँ पर आपको हुआ क्या, आप पूरे साल के बारह पंद्रह दे रहे हो यहाँ पर। सोचने की बात ये, पूरे साल के बारह पंद्रह हजार रुपए में अगर आप महीने के पचास हजार की भी सेल कर लेते हो तब भी आप सोचो बारह पंद्रह हजार में आप कितना सेल कर सकते हो, समझ रहे हो। ये चीज आपको ध्यान रखना है। जैसे आपका वो रीसेलर भर जाता है, अगला रीसेलर खरीदो, फिर उसको बेचो, ठीक है। इस तरीके से आप इस चीज को कंटिन्यू रख सकते हो। ऐसा नहीं है कि सौ जी बी खत्म हो गया तो आपका बिजनेस बंद, आप दूसरा रीसेलर खरीदो उसी कंपनी से, फिर उसको वापस सेल करो। तो मतलब इस तरीके से क्या होगा कि आप यहाँ पर उस कंपनी से, उस कंपनी का भी बिजनेस चल रहा है, आपका उससे भी तगड़ा बिजनेस चल रहा है, मतलब बहुत कमाल का सेटअप हो जाएगा और आपको मजा आ जाएगा बिजनेस करने में, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर अर्निंग होने वाली है, आपको रेस्पॉन्सिबिलिटीज परचेस करते ही खत्म हो जाती है आपकी। सिर्फ आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि आप परचेस करो और इसकी मार्केटिंग करो। मार्केटिंग में हर महीने आप दो तीन हजार रुपये मान के चलो मार्केटिंग की, और उसके बाद पैसा ही पैसा है भाई। <laughs> तो कुल मिलाकर अगर आप एक बार स्टार्ट करना चाहते हो तो आप मुझे इस वीडियो को लाइक कर दो और नीचे मुझे कमेंट में बता दो कि आप स्टार्ट करना चाहते हो, तो मैं इस पर एक कंप्लीट वीडियो बनाने वाला हूँ, वैसे भी बनाने वाला हूँ मैं। और अगर आपका कमेंट आ जाता है, अगर दो चार कमेंट भी आ जाते हैं तो मैं जल्दी से जल्दी वो वीडियो बनाकर अपलोड कर दूंगा। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको सारी चीजें एकदम अच्छी तरीके से क्लियर हो गई होगी, और इसके अलावा कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी तो यार देखो लाइव सेशन वगैरह की जब पे मैं बात करूँ तो लाइव सेशन करने में मुझे अभी और थोड़ा टाइम लगेगा, क्योंकि पिछले संडे का लाइव सेशन का रिस्पॉन्स काफी अच्छा नहीं रहा था इतना, तो इस वजह से लाइव सेशन से थोड़ा डिले हो जाएगा। लेकिन आप फिर भी मुझसे फेसबुक पेज पे बात कर सकते हो, कमेंट्स में आप मुझसे क्वेश्चंस कर सकते हो, मैं सभी का आंसर जरूर दूंगा आपको। और जितना जल्दी हो सके ये reseller hosting को परचेस करने का एक वीडियो आ जाएगा। बाकी अगर आपको पता है किस तरीके से परचेस करते हैं तो गाइस लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाके आपको अच्छे अच्छे ऑफर्स मिल जाएंगे, दो लिंक मिल जाएंगे, दोनों पे जाके आप चेक कर सकते हो। जिन जिनका भी reseller hosting आपको पसंद आता है आप उसे परचेस कर सकते हो। दोस्तों उम्मीद है वीडियो का पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि इससे मेरे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।